भारत की मुबाइल बनाने वाली कमपनी माइक्रो मैक्स ने अब बाजार मे नया टैबलेट माइक्रो मैक्स कैनवास टैब पी 680 उता रहा है Micromax ने इस टेब की कीमत 9,499 रुपए रखी है इस टेबलेट की सबसे खास बात यह है कि इसमें dual inbuilt loud speaker लगे हुए है जो music सुनने की दिवानों को खासे पसंद आएंगे इस टेब में 20.32 cm यानि की 8 इंच की WXGA IPS डिस्पले है इसमें ND Glare की परक्चड़ी हुई है स्क्रीन का Resolution 800 x 1280 pixels है इसमें 1.3 GHz का Quad-Core प्रोसेसर है इसमें 1 GB की RAM लगी हुई है साथ ही 16 GB की Internal Memory है जिसे Micro SD Card की सहायता से 32 GB तक बढ़ाया जा सकता है यह Android 5.0 Lollipop पर चलता है यह Micromax का पहला टेब है जो Lollipop प्रणाली पर चलता है इसके अलावा इसमें 5 Megapixel का Primary Camera है इसमें Auto Focus लगा हुआ है वरफरेंट कैमरा 2 Pixel है इसकी सहायता से वीडियो कॉलिंग वा Selfie ली जा सकती है इस डिवाइस की सबसे बड़ी बात इसकी बैटरी है जो 4000 mAh की है साथ ही अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो इस टेब में Dual Sim Support 3G, Wi-Fi, GPS, Bluetooth 4.0, Micro USB 2.0 इसमें OTG सपोर्ट दिया हुआ है और 3.5 mm का Audio Jack Port भी लगा हुआ है